मुख्यमंती वीवदे सिंग के सुजानपूर बी आईपी सीट पर कॉंग्रेस पर्तियाशी राजिंदर राणा के लिए परचार के पहुंचने पर NCP रस्टवादी कॉंग्रेस के उमीदवा रविंदिय सिंग डोगरा ने कड़ी निन्दा की है NCP के परदिशा अधिक शिवन सुजानपूर के उमीदवार रविंदे सिंग डोगरा ने कहा कि सुजानपूर की जनता भली बांती जानती है कि राजंदर राणा के परचार के लिए आज मुख्यमंती सुजानपूर पहुंच रहे हैं उसे के लिए मुख्यमंती विवद सिंग ने स्कैंडल के लिए भी सीवियाई चांज की मांग की थी और मुख्यमंती यह भी बताएं कि मुख्यमंती खुद बीज़ेपी के लिए काम कर रहे हैं क्योंकि कॉंग्रेस चाहती नहीं है कि तीसरा भी कल्प परदेश के अंदर तेयार हो सके एंस्दीपी के उमीदवार रविद सिंग डोगरा ने कहा कि मुख्यमंती विवद सिंग सुजानपूर ऐसे वेक्ति के लिए परचार करने पहुंची हैं जिसके लिए कभी खुद ही सीवियाई चांज की मांग कर रहे थे तो ऐसे में जंता को बीपकूब बन कबजा करने के लिए कोई कसर नहीं चोड़ना चाहती है वहीं ऐसे में एंस्दीपी के द्वारा भितीखा हमला बोले जाने पर रासनेती गर्मा गई है देखिए सुजानपूर की जंता वह समयदार है इससे पहले कि मैं कुछ सुजानपूर की जंता को बताऊं सुजानपूर की जंता खुद जानती है और सारे कॉंग्रेसी और सारे कांग्रेस के कारेगरता ये भली बानती जानते हैं कि जिस वेक्ति के चुनाप पर चार प्रसार के लिए वीर बदर जी आ रहे हैं आज से कुछ वर्ष पहले शिमला में एक स्केंडल के लिए वीर बदर जी ने उसी प्रत्याशी के लिए CBA इंक्वारी की मांग करे थी जिसको उन्होंने कॉंग्रेस से टिकट डिके सुजंपुर से प्रत्याशी बनाया है नमबर एक नमबर दो कि मैं वीर बदर जी से पूछना चाहता हूँ कि क्या वो बीजेपी के लिए काम कर रहे हैं क्योंकि हिमाचल प्रदेश में हमेशा यह होता है है कि चाहिए वो बीजेपी हो यह कॉंग्रेस हो वो कभी यह चाहते ही लिए कि तीसरा विकल्प जंता के सामने आए ताकि भाजपा और कॉंग्रेस को कड़ा संगर्श करना बढ़े है तो आपसे मिली बगत से हमेशा पान साल बीजेपी और पान साल कॉंग्रेस चलती आई है तो मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि जान बूझकर यहाँ पर इस तरीके की जो राजनीती की गई है ताकि राश्टवादी कॉंग्रेस पार्टी या अन्य कोई वर पार्टी कि इसरे दिकल्प के रूप में सुलनपुर में कभी न आप है